इस सर्दी के मौसम में सोया मेथी किसके घर नहीं बनता है? तो चलिए मैं भी सोया मेथी अपने स्टाइल में बताने वाली हूँ। अगर आपको पसंद आए तो आप भी घर पर ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कढ़ाई में तेल गर्म करूँगी, मस्टर्ड ऑयल यानी कि राई का तेल। तो आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर तेल डालें जितना आपको डालना हो। मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप डाल रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर लाल मिर्च डालेंगे, इसका तड़का लगाना है, हींग डालेंगे थोड़ी सी, और यहाँ पर लहसुन काट के रखे थे एक टेबलस्पून, वो डालेंगे। उसके बाद लहसुन को जैसे ही लहसुन हल्के से गोल्डन से होने लगेंगे तो हम लोग इसमें ऐड कर देंगे जीरा। तो जीरा यहाँ पर ले रहे हैं एक चम्मच, छोटा चम्मच। तो अब आप देखेंगे कि लहसुन के साथ ही जीरा भी जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो जब आप देखेंगे गोल्डन ब्राउन होने लगा है या हो गया है तो हम लोग इसमें डाल देंगे बाकी की चीज़ें। जैसे कि मैंने काट के रखी हुई थी हरी मिर्च। ये जो सोया मेथी की सब्ज़ी है ये मैं हरी मिर्च की बनाती हूँ। आप चाहें तो सिर्फ लहसुन, हरी मिर्च और नमक डाल के भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ये जो हरी मिर्च थी बिल्कुल भी आ, मैंने ज़्यादा ली है, आप देख सकते हैं मैंने इसको कटर की हेल्प से कट की थी, तो ये बिल्कुल बारीक चॉप हो गई है। आप भी बिल्कुल बारीक चॉप करें तो ज़्यादा सही है। आ, मुझे हरी मिर्च का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं आ, soya methi ki sabji में हरी मिर्च प्रीफर करती हूँ। अभी ये आलूओं को डालकर हम लोग यहाँ पर फ्राई करेंगे। इसे हल्का हल्का सा हम लोगों को फ्राई करना है। आप पाँच मिनट से दस मिनट तक इसको फ्राई करें। फिर उसके बाद ये सोया मेथी मैंने धोकर रखी हुई थी, काट कर रखी हुई थी, इसकी जो डंठल थी वो निकाल दी थी और इसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। सीज़र की हेल्प से अगर आप काटेंगे तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सीज़र से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कट जाता है। और इसको इस तरह से छन्ने की हेल्प से धो सकते हैं बिल्कुल आराम से। उसमें पानी हम लोगों को बिल्कुल भी नहीं डालना है, पानी निकाल लेना है। धोने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए आप रख देंगे तो पानी पूरी तरह से सूख जाएगा। और जो आलू है वो यहाँ पर फ्राई करने के बाद ही हम लोगों को सोया मेथी डालनी है। और मैं बता दूं कि अगर आप यहाँ पर बिल्कुल छोटे वाले और नए वाले आलू जो सर्दियों में आने लगते हैं, वो नए वाले आलू अगर आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। इसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ। वो वो वाले जो छोटे वाले आलू होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और सोया मेथी के साथ परफेक्ट बैठते हैं। तो आप वो वाले आलू लें जो बिल्कुल छोटे छोटे से होते हैं और उसको बस बीच से हाफ करके डालें तो ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद यहाँ पर किसी प्लेट की हेल्प से इसको आप पकने दें।
पकने के बाद जब देखेंगे तो आलू गल जाएगा अच्छी तरह से। मैं आपको बता दूं कि कढ़ाई में कढ़ाई का ढक्कन आप ढकेंगे तो उससे अच्छा है कि किसी छोटी प्लेट से इसको दबा कर पकने दें। तो जितनी बड़ी प्लेट हो, जितनी ज़्यादा सब्ज़ी हो, उससे पूरा पूरी तरह से कवर हो जाता है अच्छी तरह से। यहाँ पर देखिए आलू भी गल गए हैं और ये गर्मा गर्म सोया मेथी को आप गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व करेंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा। तो आप इसको जल्दी से ट्राई करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह से सर्दियों की और भी रेसिपीज़ मैं लेकर आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।